Hello everyone, welcome back to my channel Fusion Food. तो आज का हमारा टॉपिक है मॉर्निंग running के बाद हमें क्या खाना चाहिए। So let's start it. Guys, हम सब जानते हैं कि मॉर्निंग running हमारी बॉडी के लिए कितनी इफ़ेक्टिव होती है और कितनी हेल्पफुल होती है हमारी बॉडी के लिए। इससे क्या क्या इम्प्रूव होता है, हमारी हार्ट हेल्थ इम्प्रूव होती है, स्टेमिना को इम्प्रूव करता है, और उसके बाद हमारा लुक कैलोरीज बर्न करता है, ठीक है। और उसके बाद फिर हमें जैसे कि हम घर जाते हैं उसके बाद हमें सडनली भूख लगने लग जाती है, तो उसका भी एक रीज़न है, वो भी आपको मैं बताऊंगा कि हमें क्यों कंज्यूम करते हैं हम एक हेल्दी फूड को आफ्टर running के बाद। Because जैसे कि हम running कर रहे हैं, running के बाद हमारे स्वेट्स आ रहे हैं, पसीने जैसे निकलते हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर ग्लाइकोजिन होता है। जब हम भागते हैं तो वो ग्लाइकोजिन कन्वर्ट होता है ग्लूकोज के अंदर और वो हमारी बॉडी को एनर्जी देता है running के लिए। इसलिए हमें एक हेल्दी फूड खाने की बहुत ज़रूरत होती है। और जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर फाइबर होते हैं वो गुजरता है, जैसे कि हमारी मसल्स के अंदर क्रैम्प्स आ जाते हैं स्ट्रेचिंग करते टाइम, तो इसलिए फाइबर भी बहुत ज़रूरी है। That's why we need carbs and protein to restore our body and build the muscles. इसलिए हमें कार्ब्स और प्रोटीन भी कहते हैं ना, जिम करने के बाद आपको कार्ब्स और प्रोटीन एक साथ लेना चाहिए, वो आपकी मसल्स को रिस्टोर करेगा और बिल्ड करके रखेगा। सो चलिए फिर मैं आपको रेसिपी बताता हूँ कौन सी ऐसी चार रेसिपी है जो आप मॉर्निंग running के बाद आप उसको बना सकते हैं अपने घर में और इजीली है बहुत। तो पहले बात करेंगे चॉकलेट मिल्क। चॉकलेट मिल्क के अंदर आपको क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, बहुत सिंपल है। काउ मिल्क वन कप, आप इसके अंदर सोया मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि सोया मिल्क के अंदर एक प्लांट प्रोटीन कंपाउंड होता है। Cocoa powder one tablespoon, chocolate powder half tablespoon, almond powder one tablespoon, cinnamon powder half teaspoon. अब इसको कितने क्वांटिटी में कंज्यूम करना है एवरी डे, 200 ml। Second point की बात करेंगे फ्रेश फ्रूट्स एंड योगर्ट। अब फ्रूट्स के अंदर तो आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली ब्लूबेरीज और रेसबेरीज आप यूज़ करते तो बहुत अच्छा है, वो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। योगर्ट, हनी, योगर्ट आप यूज़ करेंगे half cup, honey one teaspoon, raspberries half cup and blueberries half cup. अब इसको कितनी अमाउंट में कंज्यूम करना है आपने, हाफ कप आपका योगर्ट का होना चाहिए और हैंडफुल कप आपका बेरीज का होना चाहिए। थर्ड पॉइंट की बात करेंगे हम chicken breast, left over chicken breast. Chicken breast लेनी है आपको थ्री ओज। उसके बाद आपने मिक्स ग्रीन पीस लेना है, जैसे आपने स्पिनच ले लिया, ग्रीन पीस ले लिए half cup, tomato one slice, cucumber half cup, honey half teaspoon cilantro आपने थोड़ी सी चॉप करके ले लेनी है। Pepper one four teaspoon salt according to taste. Okay, watermelon की बात करेंगे इसके बाद आप वाटरमेलन का सैलेड भी बना सकते हैं, ये लास्ट पॉइंट है। फोर्थ पॉइंट, वाटरमेलन लेना है आपने half cup, cottage cheese one to eight slice. आप इसको पहले बॉईल करेंगे अच्छे से, या आप इसको सौते भी कर सकते हैं, लेकिन ओलिव ऑयल में। लाइम जूस आप उसके अंदर ऐड करेंगे two tablespoon, salt according to taste, pepper half teaspoon and lettuce half cup. आप कोई सा भी लेट्यूस यूज़ कर सकते हैं, एरुगुला हो गया या आइसबर्ग हो गया, रोमन लेट्यूस हो गया, रॉकेट लेट्यूस हो गया, बहुत सारे लेट्यूस आपको अवेलेबल हो जाएंगे मार्केट के अंदर। और आपको इसके अंदर कितना कंज्यूम करना है, कंज्यूम करना है वन मीडियम बाउल। फिर इसको सबको एक साथ मिक्स करके आप इसको मिक्स वेल कर सकते हैं और उसके बाद खा सकते हैं। ये तो थे गाइस एक हेल्दी रनिंग के बाद खाने वाला खाना, जो कि आपकी बॉडी के अंदर बहुत इफ़ेक्ट करेगा और फुल एनर्जी के साथ आपको पूरे दिन के लिए रेडी करके रखेगा। Thank you and have a nice day.